आज हम बात करने जा रहे हैं Vedic Maths Subtraction Tricks के बारे में, जिसे हम ये भी बोल सकते हैं सब्ट्रैक्टिंग विदाउट बोरोइंग। जैसा कि आपने लास्ट वीडियो में देखा कि हमने एडिशन किया था लेफ्ट से लेके राइट को, सिमिलरली सब्ट्रैक्शन भी लेफ्ट टू राइट ही होता है Vedic Maths में। इसको करने से पहले हमें कुछ बातों का पता होना चाहिए। आइए देखते हैं। बेस्ट फ्रेंड डिजिट्स, सबसे पहले ये देखते हैं बेस्ट फ्रेंड डिजिट्स का मीनिंग क्या है। वन, वन का बेस्ट फ्रेंड नाइन है और नाइन का बेस्ट फ्रेंड भी वन है। क्यों है ऐसा? क्योंकि दोनों को ऐड करके टेन आता है इसलिए। सिमिलरली टू और एट ये दोनों एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड्स हैं। Three and seven, four and six, five and five, क्योंकि इसका हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ करना है। अब देखते हैं, सबसे पहले हमें सब्ट्रैक्शन करना है टू डिजिट नंबर्स का। एक नंबर है फिफ्टी सिक्स, दूसरा नंबर है ट्वेंटी फोर। तो नॉर्मल सब्ट्रैक्शन में हम क्या करेंगे, six minus four two, five minus two three. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेफ्ट टू राइट करेंगे। देखिए five minus two three, six minus four two. ये बहुत सिंपल है क्योंकि ये छोटा सा नंबर था। नेक्स्ट नंबर देखते हैं, एट माइनस थ्री फाइव। अब यहाँ पे देखिए फाइव माइनस एट नहीं हो सकता क्योंकि ऊपर वाला नंबर छोटा है और नीचे वाला नंबर बड़ा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फाइव को पहले क्रॉस करके फोर लिख देंगे और जो एट का बेस्ट फ्रेंड है, देखते हैं एट का बेस्ट फ्रेंड क्या है। एट का बेस्ट फ्रेंड है टू, उसको हम ऊपर वाले नंबर के साथ ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा, टू प्लस फाइव, ये हो गया सेवन। तो हमारा आंसर कितना आ गया, फोर्टी सेवन। थ्री डिजिट नंबर में देखते हैं, वंस टेंस हंड्रेड्स, यहाँ पे तीन प्लेसेस हैं। तो सबसे पहले इधर देखते हैं, फोर माइनस टू, ये कितना हो गया, दिस इज सिंपल टू। अब फाइव में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फिर एट का बेस्ट फ्रेंड जो है उसका यूज़ करेंगे। तो अभी हमने देखा कि एट का बेस्ट फ्रेंड क्या है हमारे पास यहाँ से टू, तो इसका जो बेस्ट फ्रेंड है टू, उसको हम फाइव में ऐड कर देंगे, ये कितना बन गया सेवन। और यहाँ पर इससे एक नंबर लेस करके यहाँ लिख देंगे। अब यहाँ देखते हैं नेक्स्ट, थ्री में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता अगेन, तो यहाँ पे भी हम फोर का बेस्ट फ्रेंड का यूज़ करेंगे। अब आइए देखते हैं फोर का बेस्ट फ्रेंड क्या है, सिक्स। तो फोर का जो बेस्ट फ्रेंड है सिक्स, उसको हम थ्री के साथ ऐड कर देंगे, सिक्स प्लस थ्री नाइन, और यहाँ पे भी एक नंबर हम इसको लेस कर देंगे। तो हमारा देखिए फाइनल नंबर क्या बना, वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन।
बहुत ही सिंपल मेथड है। फोर डिजिट नंबर में भी ट्राई करके देखते हैं। यहाँ पे फोर प्लेसेस हैं, वंस, टेंस, हंड्रेड्स, थाउजेंड्स। आइए देखते हैं। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट लिखने की कोशिश करेंगे कि हमें दो लाइनों में ना लिखना पड़े, हम सीधे ही एक लाइन में आंसर लिख देंगे। देखिए सिक्स माइनस टू फोर। अब फोर लिखने से पहले हम अगला नंबर चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे ऊपर वाला नंबर छोटा है कि बड़ा है। अब यहाँ देखिए ऊपर वाला नंबर जो है वो छोटा है एट में से, तो इसका मतलब यहाँ माइनस करके जो आंसर आएगा हमें उससे एक पिछला नंबर लिखना है। तो इसका मतलब सिक्स माइनस टू आया फोर, फोर से पहले क्या आता है थ्री, तो वो हम यहाँ लिख देंगे। यहाँ पे अब हम फिर क्या करेंगे, एट का बेस्ट फ्रेंड का यूज़ करेंगे। हमें पता है एट का बेस्ट फ्रेंड है two, two plus four six. अब हम यहाँ सिक्स लिखने से पहले इधर चेक कर लेते हैं क्या यहाँ पे सब्ट्रैक्शन हो सकता है इजीली। हाँ यहाँ पे हो सकता है, तो हम यहाँ सिक्स लिख देंगे। अब थ्री माइनस वन हमें पता है टू, लेकिन टू लिखने से पहले हम अगला नंबर चेक करते हैं क्या ये इजीली सब्ट्रैक्ट हो सकता है, नहीं। तो हम क्या करेंगे, थ्री माइनस वन टू लिखने की जगह पर टू से कम नंबर यहाँ पे लिख देंगे वन। और यहाँ पे क्या करेंगे, जो ये नाइन है क्योंकि ये बड़ा है ऊपर वाले नंबर से, तो नाइन का बेस्ट फ्रेंड देखिए क्या है, ये हमें पता भी है वन। तो वन को हम क्या करेंगे, सेवन के साथ ऐड कर देंगे, तो ये क्या बन गया एट। तो देखिए हमने यहाँ पे एक ही लाइन में आंसर लिख दिया। तो ये जो मेथड बहुत ही इजी है, लेकिन बार बार प्रैक्टिस करेंगे तभी हम इसको अच्छे से सीख पाएंगे। Thank you.